आज हम बात कराएँगे समाज सेविका अंकिता वर्मा से, जिन्होंने कोरोना के संबंध में फैली भ्रम भ्रांतियों के संबंध में एक जागरूकता लेकर समाज क्षेत्र के लिए लोगों को वैक्सीनेशन करवाने के लिए प्रेरित करती हैं। आप
मैं अंकिता वर्मा, समाज सेविका।
जी, कोरोना वैक्सीनेशन को लेकर क्या भ्रम है, आप उस संबंध में क्या जागरूकता चाहती हैं, कैसे जागरूक करना चाहती हैं?
सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि हमारे देश में जो विपत्ति आई है उसे हम सब मिल कर के लड़ेंगे, तभी इस विपत्ति से निकल पाएँगे। कोरोना जैसी महामारी से लड़ने के लिए आ, हमारे देश ने या जहाँ से भी वैक्सीनेशन जो बनाया गया है उसे सभी लगवाएँ। जब तक नहीं लगेगा तब तक कोरोना का खात्मा होगा नहीं।
के लोगों के मन में डर, भ्रम, जो भ्रांतियाँ हैं, उस संबंध में आपका क्या कहना है?
वैक्सीनेशन को लेकर के जो लोगों के मन में डर है वो एकदम से गलत है। ठीक है, मैं मानती हूँ कि वैक्सीनेशन से लोगों को तकलीफ़ होती है, हो सकता है वो एक दिन का तकलीफ़ हो, हो सकता है वो दो दिन का हो, बट इससे आपका लाइफ टाइम आपको सुरक्षा मिल रही है।
आपने भी वैक्सीनेशन करवाया है, इससे आपको कितनी आत्मिक शक्ति प्राप्त होती है, किस तरीके से कोरोना पे विजय प्राप्त करने का ये एक सार्थक तरीका है, इस संबंध में आपका क्या कहना है?
सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी, जिस दिन मैंने वैक्सीनेशन लगवाया है उस दिन मैं बहुत खुश थी। मुझे ऐसा लगा कि मैंने एक, मुझे एक वैक्सीनेशन लगा है तो मैं सरकार की बहुत मदद की या आम जनता की मदद की। जिस दिन मुझे वैक्सीनेशन लगा, मैं झूठ नहीं कहूँगी, तकलीफ़ तो हुई है, लेकिन उस तकलीफ़ से बड़ी खुशी थी कि मैंने एक कोरोना को हराने की एक कदम आगे बढ़ाया मैंने।
लोगों के मन में अभी भी वैक्सीन को लेके डर बना हुआ है, आप अपने संदेश के माध्यम से उनको कैसे जागरूक करना चाहती हैं, आपका क्या संदेश है?
लोगों के मन में जो डर बैठा हुआ है उसे मैं ये कहना चाहूँगी कि लोगों को डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। कुछ लोगों को वैक्सीनेशन से तकलीफ़ हो रही है और कुछ लोगों को बिल्कुल भी नहीं हो रही है, लेकिन आपका एक प्रयास पूरी सफलता की ओर हमको लेकर के जा सकता है।
Tv36 हिंदुस्तान से खार पर, खास परिचर्चा में ये थी अंकिता वर्मा, जिन्होंने लोगों को वैक्सीनेशन के प्रति जागरूक करने के लिए अपने संदेश जागरूकता के माध्यम को और सशक्त बनाने के लिए दिया। लोगों के मन में चल रहे भ्रम भ्रांतियां अपवादों को लेकर ये उनको निकालने के लिए हर सार्थक प्रयास करती हैं और इनके बातों से यह अभ्यस्त होता है कि इन्होंने टीकाकरण वैक्सीनेशन करवाने के बाद लोगों को ये समझाइश दे रही हैं, जिससे वो सब घरों से निकल के जाके वैक्सीनेशन करवाएँ और सरकार की इस मुहिम में और इस महामारी में देश के लिए योगदान करें।